नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel herbal Gyaan पर। फ्रेंड्स, आजकल हर 10 लोगों में 8 लोगों को झाइयों की समस्या है या पिंपल्स के दाग धब्बे की समस्या है, उनका चेहरा क्लियर नहीं है। ऐसे बहुत कम लोग हैं जिनके चेहरे पर कोई दाग धब्बे नहीं है, उनका चेहरा बिल्कुल स्मूथ है, उनका चेहरा हमेशा ग्लो करता है। बहुत सारे लोग मैंने ऐसे देखे हैं जिनके चेहरे पर झाइयाँ हैं या पिंपल्स के दाग हैं या और कई तरह की skin प्रॉब्लम्स हैं। तो आज की इस वीडियो में हम आपसे बात करने जा रहे हैं झाइयों के बारे में, पिंपल्स के दाग के बारे में, और अगर आपके चेहरे पर कटने का निशान है, नाखून का निशान है तो उसके बारे में, उन सबको आप कैसे ख़त्म कर सकते हैं। दोस्तों, हमारे आयुर्वेद में इतनी ताकत है कि आपके हर तरह की skin प्रॉब्लम को ठीक कर सकता है। इसलिए बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो क्रीम से ज़्यादा, डर्मेटोलॉजिस्ट से ज़्यादा आयुर्वेदिक और घरेलू उपाय पर यकीन करते हैं। इससे अपने झाइयों को ठीक कर रहे हैं और अपने चेहरे को हेल्दी और ग्लोइंग बना रहे हैं। दोस्तों, हमारे आयुर्वेद में बहुत सारे ऐसे उपाय हैं जिसे करने से आप अपने चेहरे के झाइयों को, पिंपल्स के दाग धब्बों को पूरी तरह से जड़ से हमेशा के लिए खत्म कर सकते हैं। इसलिए आज की इस वीडियो में जो उपाय मैं आपको बताने जा रही हूँ उसे अगर आप नियमित रूप से करेंगे तो मैं आपको गारंटी देती हूँ कि आपके चेहरे की झाइयाँ पूरी तरह से खत्म हो जाएंगी और आपका चेहरा बिल्कुल हेल्दी हो जाएगा। तो दोस्तों, आइए बात करते हैं कि आपको करना क्या है। सबसे पहले आप अपने चेहरे को साफ कर लेंगे। अच्छा होगा कि आप अपने चेहरे को कच्चे दूध से साफ करें, क्योंकि कच्चा दूध से बेहतर कोई भी क्लींजर नहीं हो सकता। तभी तो आजकल जितनी भी बड़ी कंपनियां हैं वो सिर्फ दूध के नाम पर केमिकल वाले क्रीम बेच रही हैं, वो भी काफी महंगे दामों में, और आप सब उसे बहुत शौक से खरीदते हैं कि आप अपने चेहरे पर दूध लगा रहे हैं। ऐसा कुछ नहीं है, आप अपने चेहरे पर सिर्फ और सिर्फ केमिकल लगा रहे हैं। तो दोस्तों, अगर आप अपने चेहरे को साफ करना चाहते हैं तो आपको अपने चेहरे पर कच्चा दूध लगाना चाहिए और इसे लगाकर ही अपने चेहरे को साफ करना चाहिए। तो आपने अपने चेहरे को क्लीन कर लिया। इसके बाद अब आपको एक फेस पैक बनाना है जिसे आप सप्ताह में 3 से 4 बार इस्तेमाल करेंगे। सबसे पहले आपको चाहिए होगा 1 चम्मच चावल का आटा। जी हाँ दोस्तों, चावल का आटा आपको लेना है, क्योंकि चावल का आटा आपके चेहरे के झाइयों को और दाग धब्बों को दूर करने में काफ़ी मदद करता है। इसके बाद आप इसमें मिलाएंगे 2 से 3 चम्मच टमाटर का रस। टमाटर का रस भी आपके झाइयों को दूर करने में काफ़ी मदद करता है, क्योंकि इसमें लाइकोपिन होता है। ये आपके चेहरे से सिर्फ और सिर्फ झाइयों को ही नहीं बल्कि सन टैन को भी कम करता है। इसके बाद आप इसमें मिलाएंगे आधा चम्मच कस्तूरी हल्दी। कस्तूरी हल्दी इसलिए क्योंकि हमारे आयुर्वेद में शुरू से ही हल्दी को सौंदर्य का एक प्रसाधन माना गया है। हल्दी के बिना हमारा कोई भी घरेलू उपाय नहीं हो सकता। तो आपको इसमें आधा चम्मच कस्तूरी हल्दी मिला लेना है। फिर आपको इसमें मिलाना है आवश्यकता अनुसार दही। आप इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। फिर इसे अपने चेहरे पर लगाएंगे। 20 मिनट तक आप इसे अपने चेहरे पर ऐसे ही रहने देंगे। फिर इसे ताजे पानी से साफ कर लेंगे। दोस्तों, अगर आप इस उपाय को करेंगे तो मैं दावे के साथ कह सकती हूँ कि आपकी झाइयाँ पूरी तरह से खत्म हो जाएंगी। इसके अलावा आपको अपने डाइट पर भी ध्यान देने की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि अगर आप अपने खाने पीने पर ध्यान नहीं देंगे तो ये सारे घरेलू उपाय बेकार हैं। तो दोस्तों, मैं तो आपसे यही कहूँगी, पूरी समझदारी के साथ आप अपने skin पर काम कीजिए। आप इसका इलाज ऊपर से भी कीजिए और अंदर से भी कीजिए।
आप घरेलू उपाय कीजिए, इसके अलावा सारी सावधानियाँ भी बरतिए। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।